प्रश्नावली 10.1 इसका पहला प्रश्न है एक वृत की कितनी स्पर्ष रिखाएं हो सकती है देखिए हमारे पास ये एक वृत है ये हमने इसकी एक स्पर्ष रिखा बनाई है उपर जो की वृत को केवल एक बिंदु पर स्पर्ष कर रही है इसी प्रकार से एक अन्य बिंदु पर एक और स्पर्ष रिखा बनाई गई है इसी प्रकार से यहाँ पर एक और स्पर्ष रिखा बनाई गई है एक अन्य बिंदु उपर एक और स्पर्श रेखा बनाई गई है, ऐसे ही नीचे की तरफ भी एक स्पर्श रेखा है, यहां भी एक स्पर्श रेखा है, बिंदू P पर भी एक स्पर्श रेखा है, और यहां उपर भी एक स्पर्श रेखा है, तो हम इससे यह ज्याद कर सकते हैं कि एक बिंदू प पर एक स्पर्श रेखा है तो वृत तो असंख्य बिंदूओं का समू है इसका मतलब वृत पर असंख्य स्पर्श रेखाएं बनाई जा सकती हैं तो पहले प्रश्न का उत्तर है कि एक वृत की असंख्य स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं धन्यवाद